नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। Welcome to school welcome to school यानी स्कूल में कम बैक जैसे हम आ, हमारी गर्मियों की छुट्टियाँ लगती हैं उसके बाद हम स्कूल दोबारा जाते हैं तो ये पोएम उसी पे रिसाइट की गई है ठीक है? आज की डेट डालनी है हमें इस चैप्टर पे। सो लेट्स स्टार्ट हम्म आपको दिख रहा है क्लियरली आप लोगों को भी रीड करना है मेरे साथ okay oh I am so excited for school has begun यानी मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मेरे स्कूल दोबारा खुल चुके हैं। कौन बोल रहा है? ये देखो, यहाँ पे एक पिक्चर आपको दिख रही है, ये लड़की। ये लड़की फिर से अपने स्कूल जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। Okay I am always glad no matter how much fun I had in the summer sun मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैंने अपने समर वेकेशंस में कितनी मस्ती की। मैं खुश हूँ क्योंकि मेरे स्कूल दोबारा से रीओपन हो रहे हैं। My books are new my pencil too my lunch is in my box मेरी बुक्स भी न्यू है, मेरी पेंसिल भी न्यू है और मेरा लंच मेरे बॉक्स में रखा हुआ है। Okay It's such fun to join my friends and go to school in flocks. इसमें बहुत मज़ा आएगा क्योंकि मैं अपने फ्रेंड्स से दोबारा मिलूँगी, उन्हें ज्वाइन करूँगी, उनके साथ स्कूल जाऊँगी और फ्लॉक्स में जाने में okay my hair is combed my face is clean just hear that school bell ring मेरा हेयर भी कोम है, मेरा फेस भी क्लीन है और अभी अभी मैंने सुना कि स्कूल की बेल रिंग हुई, यानी बजी। Holidays gone but I don't care I am happy as anything मुझे पता है कि छुट्टियाँ ख़त्म हो चुकी हैं, पर इस बात से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि मैं खुश हूँ, मेरे स्कूल दोबारा से स्टार्ट हो चुके हैं। सो, ये थी हमारी आज की पोएम आपको भी इसे रीड ज़रूर करना है बार बार रीडिंग करनी है, अच्छे से करना है। ठीक है? सो, अब हम चलते हैं हमारी एक्सरसाइजेस की तरफ़। नेक्स्ट पेज पे fill in the blanks number one my name is dash आपका जो भी नाम है आपको यहाँ अपना पूरा नाम लिखना है okay number two I am dash years old आप कितने ईयर्स के हैं? अगर आप फाइव के हैं तो आप यहाँ फाइव लिखेंगे, अगर आप सिक्स ईयर्स के तो आप यहाँ सिक्स लिखेंगे okay number three my teacher's name is dash आपकी टीचर यानी मेरा नाम तो मेरा नाम मैंने यहाँ मेंशन किया है मिस मिस मुस्कान वरियानी, ठीक है? मैं आपको इसका पिक्चर भी ज़रूर भेजूँगी। Number four The number of students sorry the number of children in my class is आपकी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, उनका आपको नंबर लिखना है। सो, आपकी क्लास में फिफ्टीन स्टूडेंट्स हैं तो आप फिफ्टीन लिखेंगे, ठीक है? Number five my friend's name is dash आपकी जो भी फ्रेंड का नाम आप लिखना चाहें, आप यहाँ पे लिख सकते हैं। I like to go to school because आपको स्कूल जाना क्यों पसंद है? Because I love my school क्योंकि आप अपने स्कूल से बहुत प्यार करते हैं, ठीक है? तो आज का हमारा चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। आपको क्या करना है? आपको ये एक्सरसाइज जो भी आज आपको कराई है, इसका फ़ोटो मैं आपको भेज दूँगी। आपको यहाँ पे अपना नाम, यहाँ पे आपकी एज, ये मैं अपना नाम आपको फ़ोटो में ज़रूर भेजूँगी। इसे देख के लिखना, आपकी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पे वो आएगा। आपको यहाँ पे अपना नाम, यहाँ पे आपकी एज, ये मैं अपना नाम आपको फ़ोटो में ज़रूर भेजूँगी। इसे देख के लिखना, आपकी क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पे वो आएगा। आपके फ्रेंड का नाम लिखना है आपको यहाँ पे, और आपको स्कूल जाना क्यों पसंद है, हमने ये लिखा है यहाँ पे, ठीक है। आपको इन सबको रीड करना है, बार बार अच्छे से रीड करना है। मैं कभी भी आपसे ये क्वेश्चंस दोबारा पूछ सकती हूँ रिवीजन फाइल बना के, ठीक है। आज का चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ बढ़ेंगे।